दोस्तों, आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि gram sevak kya hota hai, उसके कार्य क्या होते हैं और कैसे ग्राम सेवक बना जा सकता है। ग्राम सेवक जिला परिषद द्वारा नियुक्त एक सरकारी व्यक्ति होता है, जिसे हम सचिव भी कहते हैं। ग्राम सेवक गांव में आने वाली समस्याएं, चाहे वो पानी की हो, सड़कों की हो या फिर शिक्षा संबंधित हो, आदि समस्याओं को ग्राम पंचायत के सदस्यों के साथ मिलकर उनका समाधान करता है। और गांव में जो भी सरकारी कार्य होता है, जो भी सरकारी योजनाएं आती हैं, वे ग्राम सेवक की मर्जी के बिना नहीं हो सकती। जब भी गांव का प्रधान गांव में कोई सरकारी काम करवाना चाहता है या कोई सरकारी योजना आई है, तो ग्राम प्रधान उसका लेखा जोखा तो बना सकता है, लेकिन ग्राम सेवक के साइन होने पर ही वो फाइल ग्राम विकास अधिकारी तक जाती है और उस योजना के पैसे गांव में आते हैं। और फिर उस योजना पर आगे जो भी काम होना है उस सभी की जानकारी ग्राम सेवक अधिकारी को रखनी होती है। उसकी फाइल पूरी मेंटेन जो करता है वो ग्राम सेवक अधिकारी ही करता है और उसे फिर ग्राम विकास अधिकारी तक पहुंचाता है। तो हम कह सकते हैं कि गांव में किसी भी तरह का सरकारी काम करवाने के लिए या गांव में किसी भी योजना पर काम करवाने के लिए ग्राम सेवक एक बड़ी भूमिका निभाता है। ग्राम सेवक अधिकारी को प्रति माह बीस हजार से तीस हजार के बीच में सैलरी मिलती है। तो अगर आप ग्राम सेवक बनना चाहते हैं तो इसके लिए आपका ग्रेजुएशन पास होना ज़रूरी है और बेसिक कंप्यूटर का डिप्लोमा भी होना चाहिए। इसमें सबसे पहले आपकी लिखित परीक्षा होगी, उसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट होगा और फिर इंटरव्यू के बाद मेरिट लिस्ट लगेगी। इसकी लिखित परीक्षा में जनरल नॉलेज, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, रीजनिंग, पंचायती राज व्यवस्था और कंप्यूटर ज्ञान से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें सौ नंबर के सौ प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें पास होने के लिए चालीस नंबर चाहिए और दो घंटे का ये पेपर होगा और वन बाई थ्री इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी।
तो दोस्तों, अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, ताकि हम जो भी जीके से रिलेटेड नई वीडियो लाएंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे।